तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
पालक का रायता तो आपने बहुत बार बनाया होगा गाइज और बहुत बार खाया भी होगा, लेकिन आज मैं अपने तरीके से आपको पालक का रायता बनाना सिखाऊंगी, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनता है। ये रायता एक बार आपने बना लिया ना तो दो की जगह चार रोटियां कैसे खा जाओगे पता भी नहीं चलेगा। यानी कि आपका पेट तो भर जाएगा लेकिन दिल नहीं भरेगा, बिल्कुल भी मन नहीं भरेगा, इतना ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो क्या करना है, पालक ले लेनी है, अच्छे से इसे वॉश कर लेना है और रफली इसे चॉप कर लेना है, जैसे मैंने आपको चॉप करके दिखाया है। अब एक कढ़ाई ले लेनी है, गैस पे चढ़ा देनी है और बिल्कुल थोड़ा सा इसमें ऑयल डालना है। साथ ही आधा चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे जीरा डाल दिया है और जीरे को अच्छे से भुन जाने देंगे, यानी कि गोल्डन ब्राउन कलर इसके ऊपर आने देंगे। जब ये थोड़ा सा ब्राउन कलर का हो जाएगा तो इसके अंदर हम डाल देंगे जितने भी हमने पालक चॉप की थी ना वो डाल देंगे। ये देखिए स्टार्टिंग में आपको लगेगा कि कढ़ाई बहुत ज़्यादा भर चुकी है, पालक की मात्रा बहुत ज़्यादा है, लेकिन नहीं गाइस, ये पानी छोड़ती है और बाद में बिल्कुल थोड़ी सी क्वांटिटी इसकी हो जाती है। और इसमें ना इसी स्टेज पे थोड़ा सा नमक डाल देंगे ताकि साथ ही साथ हमारा नमक भी अच्छे से भून जाए और पालक है वो जल्दी से गल जाएगी। अब ढक के इसे हम पकाएंगे लो टू मीडियम फ्लेम पे जब तक हमारी पालक अच्छे से गल नहीं जाती। और अब मैंने यहाँ पे ले लिया दही, ये घर का जमाया हुआ दही है और इसको अच्छे से हम फेंटेंगे। अच्छे से फेंटेंगे तभी जाके हमारी जो रायता बनेगी ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनेगा और स्मूथ सा टेक्सचर का बनेगा। और याद रखिएगा गाइज, आपने दही बिल्कुल चिल्ड लेना है, फ्रिज का निकाला हुआ। और यहाँ पे ये देखिए पालक है हमारे अच्छे से गल चुकी है। और ये देखिए पहले हमारी कढ़ाई बिल्कुल भरी हुई थी ना और क्वांटिटी कितनी कम हो चुकी है। तो अपने अकॉर्डिंग आप पालक ले सकते हैं जितना रायता बनाना है। अच्छे से पालक को गलाना है तभी जाके हमारा रायता बहुत अच्छा बनेगा। पानी अच्छे से सूख जाना चाहिए पालक का और ठंडा होने के बाद ही हम दही में डालेंगे। ये नहीं है कि गर्म ही हमने डाल देनी है, गर्म अगर डाल दिया तो रायते का टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा, तो ठंडा करके ही डालना है। अब थोड़े से मसाले जाएंगे जैसे ब्लैक पेपर पाउडर, भुना जीरा पाउडर और साथ ही थोड़ा सा चाट मसाला और साथ ही मैंने यहाँ पे डाला है थोड़ा सा ब्लैक सॉल्ट, जो कि हमारे रायते के टेस्ट को बहुत ही ज़्यादा बढ़ा देगा और बहुत ही मज़ेदार टेस्ट आएगा। तो ये लीजिए हमारा पालक का रायता बहुत ही चटपटा सा बनके तैयार हो चुका है। आप भी इसी तरीके से बनाइएगा और खाइएगा और मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.